नमस्कार, मैं मिस कनकलता झा। आज हम एल्बम पाठ के आगे के हिस्से को लेकर आपके सामने उपस्थित हैं। एल्बम ने अभी तक हमें यह बताया कि किस प्रकार से लाला सदानंद के कर्ज के बोझ से पंडित शादीराम दबे हुए हैं और वो उसे उतारने की पुरजोर कोशिश कर रहे हैं। आगे देखते हैं और पढ़ते हैं कि आखिर इस कहानी में आगे होता क्या है। क्या ये कर्ज उतर पाता है? बहुत अच्छा। जब यह कर चुके तो मुझे कहलवा दे। आप क्या करेंगे? मैं इनकी एल्बम बनाऊंगा और आपकी तरफ से विज्ञापन दे दूंगा। हो सकता है यह विज्ञापन किसी शौकीन के हाथ पड़ जाए और आप दो चार पैसे कमा लें। तस्वीरें बहुत बढ़िया हैं। पंडित शादीराम को यह आशा न थी कि कोयले के खान में हीरा मिल जाएगा। घोर निराशा ने सभी द्वार बंद कर दिए थे। लाला सदानंद के कहने से पंडित जी दिन भर बैठकर तस्वीरें छांटते रहे। शाम तक 200 बढ़िया तस्वीर जमा हो गए। उस समय वे उन्हें देखकर स्वयं उछल पड़े। उनके मुख पर आनंद की आभा नाचने लगी। वे उन चित्रों की ओर इस तरह देख देखते थे मानो उनमें से हर एक में से दस का नोट हो। बच्चों को उधर देखने तक न देते थे। वे सफलता के विचार से झूमने लगे थे। लाला सदानंद ने चित्रों को एल्बम में लगवाया और समाचार पत्रों में विज्ञापन दे दिया। अब पंडित शादीराम हर समय डाकिये की प्रतीक्षा करने लगे। वे रोज सोचते कि आज कोई चिट्ठी आएगी। दिन बीत जाता और कोई चिट्ठी ना आती थी। रात को आशा सड़क की धूल की तरह बैठ जाती थी। मगर दूसरे दिन लाला सदानंद की बातों से टूटी हुई आशा फिर जुड़ जाती थी। बच्चों, जब सड़क पर आवाजाही होती है, लोग आते जाते हैं, गाड़ियां चलती है दिन के समय में तो बहुत धूल उड़ा करती है। लेकिन रात को जैसे जैसे वो रात होती है वैसे वैसे गाड़ियां चलना बंद हो जाती है, लोगों की आवाजाही बंद हो जाती है। जो धूल उड़ा करती है वो रात को कहीं शांत होकर सो जाती है। ठीक उसी प्रकार से पंडित शादीराम की आशा दिन में जगती थी और रात को चिट्ठी ना आने की वजह से वो चुपचाप धूल की तरह बैठ जाती थी। दिन बीतते गए। आखिर एक दिन शादीराम के भाग्य जागे। कोलकाता के एक मारवाड़ी सेठ ने पत्र लिखा कि एल्बम भेज दो।
अगर पसंद आ गया तो खरीद लिया जाएगा। पंडित शादीराम दौड़े हुए लाला सदानंद के पास पहुँचे और उन्हें पत्र दिखाया। लाला सदानंद ने पत्र को अच्छी तरह देखा और जवाब दिया, रजिस्ट्री कराकर एल्बम भेज दो। शौकीन आदमी मालूम होता है, खरीद लेगा। और मूल्य? लिख दो, एक हज़ार रुपये से कम पर सौदा ना होगा। कुछ दिन बाद उन्हें जवाब में एक बीमा मिला। पंडित शादीराम के हाथ पैरों से ज़्यादा उनका दिल काँप रहा था। उन्होंने लिफाफे को खोला और उछल पड़े। उसमें सौ सौ के दस नोट थे। पहले उनके भाग्य में करवट बदली थी, अब पूर्ण रूप से उठकर बैठ गया। पंडित शादीराम सोचने लगे, अगर दो हज़ार रुपये लिख देता तो शायद उतने ही मिल जाते। इस सोच ने उनकी सारी खुशी किरकिरी कर दी। हमें जितना मिलता है ना बच्चों, हमें उससे और ज़्यादा पाने की इच्छा होती है और वो इच्छा दिन पर दिन तीव्र होती चली जाती है। साँझ के समय वे लाला सदानंद के पास गए और पाँच सौ रुपये सामने रखकर बोले, परमात्मा का धन्यवाद है कि मुझे इस मार से छुटकारा मिला। आपने रुपए सम, अपने रुपए संभाल लीजिए। आपने जो दया और सज्जनता दिखाई है उसे मैं मरते दम तक न भूलूँगा। लाला सदानंद ने हैरान होकर पूछा, पंडित जी, क्या सेठ ने एल्बम खरीद लिया? जी हाँ खरीद लिया। और रुपए भी आ गए? जी हाँ। एक हज़ार? जी हाँ। नहीं तो मुझ गरीब ब्राह्मण के पास क्या था जो आपको आपका ऋण चुका पाता? परमात्मा ने मेरी सुन ली। मेरा विचार है कि आप ये रुपए अपने पास ही रखें। मैं आपका यजमान हूँ। मेरा धर्म है कि आपकी सेवा करूँ। अगर मैंने चार पैसे दे दिए तो कौन सा गजब हो जाएगा? पंडित जी की आँखों में आँसू आ गए। वे बोले, आप जैसे सज्जन संसार में बहुत थोड़े हैं। परमात्मा आपको चिरंजीवी रखे। मगर अब तो मैं रुपए ना लूँगा। इतने वर्ष आपने मांगे तक नहीं। मुझे आज हल्का होने दीजिए। लाला सदानंद ने चुपचाप रुपए रख लिए। मनुष्य रुपए देकर भी ऐसा प्रसन्न हो सकता है, इसका अनुभव उन्हें पहली बार हुआ। छह महीने बीत गए। लाला सदानंद बीमार थे। पंडित शादीराम उनके लिए दिन रात माला फेरा करते। एक दिन लाला सदानंद चारपाई पर लेटे थे। सारी पड़ी चौक, पास पड़ी चौकी पर पंडित शादीराम बैठे रोगी को भगवत गीता सुना रहे थे। एकाएक लाला सदानंद बेसुध हो गए। पंडित जी ने गीता छोड़ दी और उनके सिरहाने बैठ गए। स्त्री गरम दूध लेने के लिए बाहर दौड़ी और माँ घबराकर बेटे की को आवाज़ देने लगी। उसी समय पंडित जी को रोगी के सिरहाने के नीचे कोई चिपती हुई चीज़ जान पड़ी। उन्होंने नीचे हाथ डालकर देखा तो उनके आश्चर्य की सीमा न रही। वह सख्त चीज़ वही एल्बम थी, जिसे किसी सेठ ने नहीं बल्कि स्वयं लाला सदानंद ने खरीद लिया था।
पंडित शादीराम इस विचार से बहुत प्रसन्न थे कि उन्होंने सदानंद का ऋण उतार दिया है, मगर यह जानकर उनके हृदय को चोट सी लगी कि ऋण उतरा नहीं, बल्कि पहले से दोगुना हो गया है। उन्होंने एक ठंडी सांस भरी। कुछ देर बाद लाला सदानंद को होश आया। उन्होंने पंडित जी से एल्बम छीन लिया। धीरे से कहा, यह एल्बम अब मैंने सेठ साहब से मंगवा लिया है। पंडित जी जानते थे कि यजमान झूठ बोल रहे हैं। वे किसी भी तरह यह न कह सके कि आप झूठ बोल रहे हैं, परंतु अब वे उन्हें पहले से अधिक सज्जन, अधिक उपकारी और ऊंचा समझने लगे थे। धन्यवाद।